आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा आज का क्वेश्चन है, क्या दिया जा रहा है क्वेश्चन में, एक एसर्शन है, ठीक है, a chips manufacturers usually flush bags of chips with gas such as nitrogen, ठीक है, जो चिप्स के पैकेट या चिप्स जो मैन्युफैक्चर होता है वहाँ पर जब बैग्स में जो है फिल किया जाता है, ठीक है, जो चिप्स के जो पैकेट्स आते हैं उनमें जो फ्लश किया जाता है वो गैस होती है Nitrogen. तो ये Nitrogen गैस जो है चिप्स के पैकेट में जो है फिल की जाती है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है Nitrogen गैस, जो रीजन दिया जा रहा है, prevents the oil and fats of the chips from being oxidise, ठीक है। सो जो इसमें आपके जो फैट्स आपके होते हैं जो चिप्स के पैकेट में, और जो जो भी सब्सटेंस जो बनाया जाता है, जैसे मान लो चिप्स बनाया गया तो वो ऑयल में जो है तल कर जो है बनाया गया, और उसमें जो है जैसे मान लो कि पोटैटो के चिप्स हैं तो फैट्स भरा हुआ है, तो फैट्स और ऑयल्स जो है ये आपके क्या हो जाते हैं, ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, ठीक है। जब ये ऑक्सीडाइज हो जाएँगे तो इनकी जो स्मेल है और जो टेस्ट है वो चेंज हो जाएगा, स्मेल एंड टेस्ट चेंजेस, ठीक है। अगर स्मेल जो है ये आपकी बहुत गंदी आने लगी, बैड स्मेल आने लगी और टेस्ट जो है ये आपका अलग हो गया, जैसा नहीं, जैसा होना चाहिए वैसा नहीं था, बहुत गंदे तरीके का टेस्ट है, तो ये आपका स्मेल और टेस्ट जो है चेंज हो जाता है, तो ये जो सब्सटेंस है ये आपका स्पॉइल हो जाता है, ठीक है, मतलब जो है ये आपका खराब हो जाता है, ठीक है। जब ये खराब हो जाएगा तो हमारे कोई काम का नहीं रहेगा, तो तुरंत का तुरंत हमें यूज करना पड़ेगा। इसलिए जो है इस चीज को बचाने के लिए जो जो स्पॉइल हो रहा है, मतलब ऑक्सीडेशन हो रहा है इन सब्सटेंस का, फैट्स और ऑयल का, इससे बचाने के लिए हमको जो है Nitrogen गैस जो है फिल करनी पड़ती है, ठीक है। सो प्रिवेंट करने के लिए प्रिवेंट्स ऑक्सीडेशन, ठीक है, और इससे बचाने के लिए जो है पैकेट्स को क्या किया जाता है, पैकेट्स फिल्ड विथ Nitrogen, ठीक है, पैकेट को जो है Nitrogen गैस के साथ जो है फिल किया जाता है, ठीक है। तो ये जो है ये रीजन भी बिल्कुल सही है कि nitrogen gas prevent the oil and fats of the chips from being oxidise, oxidise होने से बचाने के लिए जो है Nitrogen गैस जो है ये फिल की जाती है, ये भी सही है, और ये जो एसर्शन था वो भी सही है, और उसका जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है एसर्शन का, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं both A and R are true, ठीक है, दोनों ही ट्रू हैं, एंड आर मतलब reason is the correct explanation of A, मतलब एसर्शन, ठीक है, ये भी सही है, बिल्कुल करेक्ट एक्सप्लेनेशन, इसलिए जो है ऑप्शन वन जो है इसका क्या हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।